काम करो ऐसा कि पहचान बन जाए, हर कदम रखो ऐसा कि निशान बन जाए। या ज़िंदगी तो हर कोई काट लेता है, ज़िंदगी जियो इस कदर कि मिसाल बन जाए। चेहरे पर एक प्यारी सी स्माइल के साथ आइए शुरू करते हैं बैकवर्ड डिफरेंसेस। ये हमारा इंट्रोडक्शन पार्ट है चैप्टर फर्स्ट का, एक्सरसाइज 1.1 के लिए, ठीक है। इसमें हम पढ़ेंगे backward differences. Let y a minus h, y a, y a plus h be the entries. ये हमने क्या किया, एंट्रीज लेट कर ली, ठीक है। Corresponding to the arguments a minus h, a, a plus h respectively. Arguments हमारे पास क्या है, ए माइनस एच है, ए, ए प्लस एच है एंड सो ऑन। इनके कोरस्पॉन्डिंग हमारे पास एंट्रीज क्या है, y a minus h, y a और वाई ए प्लस एच, ठीक है। For the function y x equal to f of x, ठीक है, उस फंक्शन के लिए हमारे पास ये आर्गुमेंट्स हैं एंड ये हमारे पास क्या है, इसकी एंट्रीज है, ठीक है। अब पढ़ेंगे then first backward difference is are. First backward difference हमारे पास क्या होगा, nabla y a is equal to y a minus y a minus h. Backward difference हमारे पास किसके इक्वल होता है, nabla f of x is equal to f of x minus f of x minus h. ये हमारा क्या था, इसका फॉर्मूला है, ठीक है। इसके बेसिस पर हमने क्या निकाला है, इसका फर्स्ट बैकवर्ड डिफरेंस। अब nabla y a plus h equal to y a plus h minus y a and so on. N term हमारे पास क्या होगी, nabla y a plus n h equal to y a plus n h minus y a plus n minus one h. क्योंकि देखो हमारे पास यहाँ पे क्या है, एक एक माइनस हो रहा है सेम यहाँ पे, ठीक है। इसी टाइप से हमारे पास क्या है, सेकंड बैकवर्ड डिफरेंसेस, वो हमारे पास क्या होगा, उसको डिनोट करेंगे हम नेबला स्क्वायर से, nabla square y a plus h. ये हमारे पास क्या होगा, इसका और इसका क्या होगा, ये डिफरेंस, ठीक है। Nabla y a plus h और नेबला वाई ए एच, इसका क्या होगा हमारे पास, ये डिफरेंस होगा, ठीक है। तो nabla y a plus h minus nabla y a, nabla square y a plus two h, nabla y a plus two h minus nabla y a plus h, ठीक है। इसी टाइप से हमारे पास एन एथ के लिए क्या हो जाएगा, second backward differences for n के लिए, तो nabla square y a plus n h equal to nabla y a plus n h minus nabla y a plus n minus one h, ठीक है।
इन जनरल अगर हम एनथ बैकवर्ड डिफरेंस की बात करें तो हम उसको कैसे निकालेंगे, हम क्या लिखेंगे, देखो फर्स्ट था तो पावर वन थी इसकी, सेकंड था तो ऊपर टू आ गया, थर्ड होगा थ्री आएगा। हम किसके लिए बात कर रहे हैं, एनथ के लिए, तो हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, एन आएगा। Y A plus N H equal to nabla N minus one. अब एन माइनस वन कैसे आया, देखो यहाँ से देखते हैं, यहाँ पे क्या है, टू है, और यहाँ पे क्या है, वन। इट मीन्स इससे एक कम है। सेम यहाँ पे, यहाँ पे एन है तो यहाँ पे क्या आएगा, एक कम, एन माइनस वन, ठीक है। और ये same Y A plus N H, यहाँ पे I A plus N minus one into H. या इसको हम इस टाइप से लिख सकते हैं वाई एक्स की फॉर्म में, नेबला की power N Y X equal to nabla N minus one Y X minus nabla N minus one Y X minus H, ठीक है। ये हमारे क्या है, बैकवर्ड डिफरेंसेस के लिए जनरल फॉर्मूला, ठीक है। यहाँ से हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। अगर सेकंड पूछे तो हम यहाँ पे टू पुट कर देंगे एन के प्लेस पर, थर्ड की बात करें तो हम थ्री पुट कर देंगे, ठीक है। इसके बाद हम पढ़ेंगे इसकी diagonal backward difference table. Diagonal backward difference table, यहाँ पे हमने X Y nabla Y nabla square Y nabla cube Y nabla four Y, ठीक है। एक्स हमारे पास क्या है, आर्ग्यूमेंट्स, एंड वाई हमारे पास क्या है, एंट्रीज। तो एक्स के वैल्यू हमने ली यहाँ पे जीरो वन टू थ्री फोर, इनके कोरस्पॉन्डिंग्स एंट्री हमारे पास क्या होंगी, Y zero Y one Y two Y three Y four, ठीक है। अब निकालेंगे हम फर्स्ट बैकवर्ड डिफरेंस, वो क्या होता है हमारे पास, Y one minus Y zero equal to nabla Y one. इसी टाइप से Y two minus Y one क्या आएगा, नेबला वाई टू, और Y three minus Y two nabla Y three, Y four minus Y three क्या आएगा हमारे पास, नेबला वाई फोर, ठीक है। देखो इनको हम क्या लिखेंगे, गैप देकर लिखेंगे, ठीक है, ताकि ये इनके बीच में आ सके। जब आप कॉपी पर लिखोगे इसे नोटबुक में तो क्या करना, दो दो लाइंस का गैप दे देना आप, ठीक है। ये उसके बीच में आराम से लिखा जाएगा, आपकी टेबल अच्छी दिखेगी, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं सेकंड बैकवर्ड डिफरेंस की, नेबला स्क्वायर वाई, वो हमारे पास क्या होगा, nabla Y two minus nabla Y one is equal to nabla square Y two. Same nabla Y three minus nabla Y two nabla square Y three, same ये nabla Y four minus nabla Y three is equal to nabla square Y four. ये हमारा हुआ सेकंड बैकवर्ड डिफरेंस। अब बात करते हैं थर्ड बैकवर्ड डिफरेंस की, nabla square Y cube minus nabla square Y two is equal to क्या आएगा, नेबला क्यूब वाई थ्री, क्योंकि बात किसकी कर रहे हैं हम, थर्ड बैकवर्ड डिफरेंस की, ठीक है।
Next nabla four y nabla square y four minus nabla square y three is equal to nabla cube y four. अभी हमारे पास एक बैकवर्ड डिफरेंस और रहता है, ये इनका माइनस किया तो हमारे पास क्या आ गया, फोर्थ बैकवर्ड डिफरेंस, ठीक है। ये हमारे पास क्या है, डायगोनल बैकवर्ड डिफरेंस टेबल। अब यहाँ पर लीडिंग टर्म, लीडिंग डिफरेंसेस वो कहाँ से स्टार्ट होंगे, वो स्टार्ट होंगे हमारे पास बॉटम से, ठीक है। क्या, लीडिंग बैकवर्ड डिफरेंसेस हमारे पास क्या है, y four, nabla square y four, nabla cube y four, nabla four y four, ठीक है। ये हमारे पास, इसको हम इस टाइप से लिख सकते हैं, ठीक है, इसको हम ऐसे डिनोट कर सकते हैं। ये हमारे पास क्या है, लीडिंग बैकवर्ड डिफरेंसेस, ठीक है। ये हमारे पास आर्गुमेंट थे और ये हमारे पास वाई क्या थी, ये एंट्रीज, और ये हमारे पास लीडिंग डिफरेंसेस, बैकवर्ड डिफरेंसेस, ठीक है। अब हम पढ़ेंगे फंडामेंटल थ्योरम ऑफ कैलकुलस। ये थ्योरम हमें क्या कहती है, if f x is the polynomial of n degree in x then the n differences of f x is constant and n plus one difference are zero. ये क्या कहती है समझो, अगर हमारे पास कोई एन डिग्री की पॉलिनोमियल है, ठीक है, तो हमारे पास हमारा जो डिफरेंस होगा एन डिफरेंस वो क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा, ठीक है, और एन प्लस वन के जितने डिफरेंस आएंगे वे सभी के सभी हमारे पास क्या होंगे, जीरो। आइए देखते हैं इसको एक एग्जांपल से बताता हूँ आपको। सपोज करो हमारे पास एक पॉलिनोमियल है x cube plus two x square plus x minus one, ये हमारे पास कोई पॉलिनोमियल है, ठीक है। इस पॉलिनोमियल की हाईएस्ट पावर कितनी है, थ्री, ये थ्री ऑर्डर की है। इसके जितना भी हमारे पास नेबला क्यूब वाई या फिर डेल्टा क्यूब वाई, ये हमारे पास क्या होगा, कांस्टेंट। It means इन सभी की वैल्यू क्या होगी वहां पे, सेम आएगी, ठीक है। अगर एक की वैल्यू टू आ गई तो सेकंड के टू, थर्ड के टू, इस टाइप से आएंगी। इसके बाद जितने भी अगर हमारे पास डेल्टा की पावर फोर वाई है वे सभी हमारे पास, या डेल्टा की पावर फाइव वाई है, डेल्टा की पावर सिक्स वाई है, ये सभी डिफरेंसेस हमारे पास क्या आएंगे, जीरो, ठीक है। क्या है, अगर थ्री ऑर्डर की इक्वेशन हमारे पास है तो डेल्टा की पावर थ्री की जितनी भी वैल्यू आएंगी हमारे पास वे सभी क्या होंगी, इक्वल होंगी, ठीक है, it means constant होंगी। उसके बाद की डिफरेंस जितने भी आएंगे हमारे पास, delta fourth difference, fifth difference, six difference and so on, वे सभी हमारे पास क्या होंगे, जीरो, ठीक है। ये थोड़ा हमें यही कहना चाहते हैं। अब देखते हैं इसका प्रूफ, इसका प्रूफ क्या है।
प्रूफ के अंदर let f of x is equal to a naught x की power n plus a one x raise to power n minus one plus a two x raise to power n minus two plus and so on a n, ठीक है, be a polynomial of degree n where n is a positive integer and a naught, a1, a2 and an are constant. ये हमारे पास कोई n डिग्री की पॉलिनोमियल है, ठीक है। जो n की वैल्यू है वो हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव वैल्यू होगी, पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है। एंड जो a नोट है, a1 है, a2 एंड an, ये हमारे पास क्या है, constant. Like this two x cube plus three x square plus four x plus five, इस टाइप से ये हमारे पास a naught, a one, a two, ये हमारे पास ए थ्री, ठीक है। थ्री ऑर्डर की है ए थ्री, एन ऑर्डर की है लास्ट में ए एन, ठीक है। ये हमारे पास क्या एक पॉलिनोमियल है। उसके बाद by definition of the operator this delta, इस ऑपरेटर की डेफिनेशन से हमें क्या मिलता है, delta f x is equal to f of x plus h minus f x. ये हमारे पास डिफरेंस कैसा है, फॉरवर्ड डिफरेंस, ठीक है, ये इसके इक्वल होता है। अब हमने क्या करना है, इस पॉलिनोमियल के अंदर जहां पर भी x लिखा हुआ है वहां पर x के प्लेस पर क्या करना है, x plus h, a naught x plus h power n plus a one x plus h power n minus one plus a two x plus, sorry यहाँ पे h power n minus two plus up to so on a n तक, ठीक है। उसके बाद क्या यहाँ पे डिफरेंस है minus f of x, f of x as it is है, इसको हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। इसके बाद ए नोट, देखो ए नोट यहां पर भी है और ए नोट यहां पर भी है, हमने क्या किया, कॉमन बाहर कर लिया। उसके बाद x plus h raise to power n minus x raise to power n, ये हो गई। Next a one a one ये बाहर कर दी हमने, बचा क्या, x plus h raise to power n minus one minus x raise to power n minus one plus and so on, n term के लिए हमने ये लिख दिया, ठीक है। A n minus one x plus h minus x यही आएगा। और लास्ट में हमारे पास देखो यहाँ पे भी ए एन है और यहाँ पर भी ए एन है, a n minus a n, इसका डिफरेंस आ गया। यहाँ तो कोई डाउट, क्या किया हमने, एक एफ एक्स पॉलिनोमियल लेट की है, ठीक है। ये पॉलिनोमियल हमने लेट कर ली, जहां पर एन क्या है, एक पॉजिटिव नंबर है, positive integer, and a naught, a one, a two and a n, ये हमारे पास क्या है, कॉन्स्टेंट्स। देन हमने क्या किया, by definition of forward difference operator वो अप्लाई किया हमने, delta f x is equal to f of x plus h minus f of x. ये हमारे पास क्या हुआ, एक्स प्लस एच, हमने क्या किया, एक्स को रिप्लेस कर दिया एक्स प्लस एच से, ठीक है।
हमने वैल्यू पुट कर दी, माइनस किया और कॉमन बाहर निकाल दिया, ये लिख दिया। अब इसके बाद इसको हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई। इसको हम सोल्व कैसे करेंगे, बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन। आपको अगर याद नहीं है तो आपको बता देता हूं कि बाइनोमियल एक्सपेंशन कैसे ओपन होती है। हमारे पास a plus b raise to power n कोई इस टाइप से नंबर है, ये भी हमारे पास इसी टाइप से है, तो किसके इक्वल होता है ये, n C zero a raise to power n minus zero b raise to power zero plus n C one a raise to power n minus one b raise to power n plus so on. ठीक है, क्या होता है, जो फर्स्ट नंबर है वो क्या होता है, इन दोनों का डिफरेंस, एंड जो सेकंड नंबर होता है पावर, वो हमारे पास जो नीचे लिखा होता है वही होता है। देखिए यहाँ पे n minus one, n minus one, ये पे b raise to power one, यहाँ पे वन। ठीक है, यहाँ से हमारे पास इसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। यहाँ पे क्या आएगा, x raise to power n into h raise to power zero, जिसको सिंप्लीफाई करेंगे हम। फर्स्ट टर्म हमारे पास क्या है, x raise to power n और एच, किसी भी नंबर की पावर अगर जीरो है पॉजिटिव नंबर की, तो हमारे पास रिजल्ट क्या होता है वहाँ पे वन होता है। तो यहाँ से हमारे पास x raise to power n आएगा। ठीक है, और x raise to power n हमारे पास ये, ये दोनों टर्म हमारे पास क्या हो जाएंगी, कैंसिल। ठीक है, जिसको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हम इस टर्म को कैंसिल करके लिखेंगे। ठीक है, इसके बाद हमने इसको क्या किया, बाइनोमियल एक्सपेंशन से ओपन कर दिया। ठीक है, a naught n x raise power n minus one into h plus n into n minus one x raise to power n minus two into h square plus up to so on. इसी टाइप से plus a one n minus one x raise to power n minus two h plus n minus one n minus two x raise to power n minus three into h square plus up to so on, same plus a two x minus two x raise to power n minus three into h plus n minus two n minus three x raise to power n minus four into h square plus up to so on. ये हमने क्या किया, बाइनोमियल एक्सपेंशन से हमने इसको क्या किया, ओपन कर दिया। ठीक है, अब डेल्टा एफ ऑफ एक्स हमारे पास क्या होगा, a naught n h x raise to power n minus one plus a one dash x raise to power n minus two. अब सोचेंगे आप ये बाकी टर्म ये कहाँ गई, डायरेक्ट यहाँ पे आ गए सर, तो a one dash a one dash x raise to power n minus two. ठीक है, अभी बताता हूँ इसको, देखो plus a two dash x raise to power n minus three हमने यहाँ से उठा लिया, up to so on plus a dash n minus one. ये हमारे पास क्या हो गई इक्वेशन फर्स्ट, जहां पर a one dash a two dash a three dash up to A n minus one dash are the coefficient of x raise to power n minus two. X raise to power n minus two इसका coefficient n minus one into h. Same हमारे पास क्या है, next x raise to power n minus three, x raise to power n minus four, इनके सभी सभी क्या है, कोफिशिएंट है। किसके टर्म में, a naught, a one, a n, n and h, इनके टर्म में हमारे पास क्या है, कोफिशिएंट है। अब कहेंगे कि सभी की फर्स्ट फर्स्ट टर्म उठाइए, लास्ट टर्म कहाँ गई? हमने क्या किया, जो हायर टर्म के एच है उनको हमने क्या किया, रिजेक्ट कर दिया। ठीक है, जो हमारे पास क्या थे, देखो यहाँ पे h raise to power one, h raise to power one, h raise to power one, हमने क्या किया, सभी को ले लिया जिसकी पावर क्या थी, एच की पावर वन थी, और बाकी सभी को हायर पावर को हमने क्या किया, रिजेक्ट कर दिया। ठीक है, हमने लिख दिया इक्वेशन फर्स्ट। यहां से देखो, from first we observe that, first equation से हम क्या ऑब्जर्व कर रहे हैं, observe that the first difference of polynomial of n degree is again a polynomial of n minus one degree. जो हमारे पास ये पॉलिनोमियल है, ये हमारे पास किस डिग्री की आई है, एन माइनस वन डिग्री की पॉलिनोमियल आई है। ठीक है, इट मीन्स इसकी डिग्री क्या है, एक डिग्री लेस है। ठीक है, n degree is again a polynomial of n minus one degree, एक डिग्री लेस की पॉलिनोमियल आई हमारे पास एफ ऑफ एक्स। अब again delta square f x second difference operator हमारे पास क्या ये सेकंड फॉरवर्ड डिफरेंस क्या होता है, delta f of x plus h minus k delta f x. ठीक है, अब हमारे पास डेल्टा एफ एक्स आ चुका है इक्वेशन फर्स्ट में, यहां पर उसमें क्या करना है, एक्स के प्लेस पे एक्स प्लस एच करना है। ठीक है, वो हमने यहाँ पे कर दिया, हो जाएगा ये सेम ऊपर की तरह ही। माइनस क्या करना फिर डेल्टा एफ एक्स, ये हमारे पास डेल्टा एफ एक्स है, इसको हमने क्या किया, माइनस कर दिया। सेम उसके बाद क्या करेंगे, a naught a naught common है और एन भी कॉमन है, एच भी कॉमन है, इनको हमने बाहर निकाल लिया। बचा क्या, x plus h raise to power n minus one minus x raise to power n minus one plus same यहां से हमारे पास ए वन डैश और ए वन डैश ये कॉमन आ गया। बचा क्या, x plus h raise to power n minus two, यहाँ पर भी x raise to power n minus two, इनको हमने क्या किया, सब्ट्रैक्ट कर दिया, प्लस अप टू शोन हमने यहाँ तक लिख दिया। ठीक है, इसके बाद सेम वही काम अप्लाई करेंगे हम, क्या इसको ओपन करेंगे बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन से। ठीक है, आइए देखते हैं उसको कैसे ओपन करते हैं।
हमने इसको बाइनोमियल से ओपन कर दिया, ठीक है। A naught n h n minus one x raise to power n minus two into h plus n minus one n minus two x raise to power n minus three into h square plus up to so on, ठीक है, plus a one dash n minus two x raise to power n minus three into h plus n minus two n minus three x raise to power n minus four into h square plus up to so on. इसी प्रकार से हमने a two dash up to so on plus plus a dash n minus two into h open कर दिया इसको बाय यूजिंग बाइनोमियल एक्सपेंशन से, ठीक है। इसके बाद सेम हमने क्या किया, जो h की पावर देखो हम क्या निकाल रहे हैं अब, सेकंड डिफरेंसेस, ठीक है। सेकंड डिफरेंसेस है तो h की पावर कितनी होनी चाहिए हमारे पास, टू। उसके बाद जितनी भी हमारे पास h की हायर पावर होंगी उनको हम क्या करेंगे, रिजेक्ट करेंगे, ठीक है। देखो a naught n n minus one x h square, एक h ये है एक h ये है, तो हमारे पास क्या हुआ, h square x raise to power n minus two, ठीक है। उसके बाद की हायर टर्म देखो यहाँ पे एच स्क्वायर है एक एच ये है तो एच क्यूब हो जाएगा, उसको हमने क्या किया वहां से रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। सेम यहाँ से a one dash n minus two x raise to power n minus three into h, a one dash हमारे पास क्या आ गया, x raise to power n minus three, ये हमारे पास आ गया यहाँ से। बाकी क्या हायर, हायर को हमने क्या किया, नेगलेक्ट कर दिया। सेम हमारे पास ए टू डैश को हमने क्या किया, ए डबल डैश से रिप्लेस कर दिया। अब ए वन डैश को हमने क्या किया, यहाँ से ए वन डबल डैश से रिप्लेस कर दिया, a one dash n minus two into h, ये क्या गया हमारे पास ए वन डबल डैश, ठीक है। यहाँ पे क्या है, x raise to power n minus three, same यहाँ पे x raise to power n minus four up to so on a double dash n minus two, ठीक है। Where a one double dash a two double dash and up to so on a double a n minus two double dash are the coefficients of, किसके कोफिशिएंट है, ए वन कोफिशिएंट किसका है, x raise to power n minus three, देखो x raise to power n minus three, ऐसे ही a two double dash x raise to power n minus four, ऐसे अप टू सो ऑन, ठीक है। ये हमारे पास क्या आ गए, कोफिशिएंट आ गए। नाउ फ्रॉम इक्वेशन सेकंड, ये हमारे पास इक्वेशन सेकंड बनकर तैयार है, ठीक है। From second we observe that the second difference is a polynomial of degree n minus two. देखो डिग्री क्या है यहाँ पे, एन माइनस टू है, ठीक है, एन माइनस टू डिग्री आ गई। पिछली हमारे पास क्या आई थी, एन माइनस वन आई थी। नेक्स्ट करते जाएंगे n minus three, n minus four, n minus five up to so on, इस टाइप से हमारे पास चलती जाएंगे, ठीक है। एक स्टेज ऐसी आएगी जहां पर एन माइनस एन भी होगा, that is 0 degree. ठीक है, continuing the above process we will get a polynomial of 0 degree for the nth difference. Nth difference के लिए हमारे पास क्या आ जाएगी, 0 डिग्री की पॉलिनोमियल आ जाएगी। ठीक है, सेकंड ऑर्डर था हमारे पास, सेकंड डिफरेंस था तो एन माइनस टू है, nth डिफरेंस आएगा तो क्या आएगा, एन माइनस एन आएगा, दैट इज 0। ठीक है, हमारे पास क्या आएगी, delta n f x is equal to n into n minus one, n minus two and up to two one h raise to power n, a naught x raise to power n minus n. That is हमारे पास क्या delta raise to power n f x, ये हमारे पास क्या बन गया, देखो यहाँ तक ये, ये क्या है, एन फैक्टोरियल, एन फैक्टोरियल आ गया हमारे पास, h raise to power n a naught x raise to power 0 क्या होता है, 1। ठीक है, हमारे पास देखो यहाँ पर x की कोई भी टर्म दिखाई नहीं दे रही हमें, इसके अंदर नहीं दिखाई दे रही ना, देखो दस एन डिफरेंस इज कांस्टेंट, जो एन डिफरेंस हमारे पास क्या है, एक कांस्टेंट वैल्यू आ गई। ठीक है, and all higher differences are 0, और जितने भी इसके हायर डिफरेंसेस होंगे वे सभी के सभी हमारे पास क्या होंगे, 0। ठीक है, ये हमारे पास थी fundamental theorem of calculus differences. ठीक है, यहाँ पर अगर हमारे पास कोई पॉलिनोमियल एन डिग्री की है तो उसका एन डिफरेंस क्या होगा, कांस्टेंट होगा, और higher n plus one, n plus two and so on, वे डिफरेंसेस क्या हो जाएंगे, सभी के सभी 0। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में हम करने वाले हैं दिस सिंबल्स की प्रॉपर्टीज। ठीक है, तब तक के लिए आप इसकी तैयारी कीजिए, अच्छे से इसको रिवाइज कीजिए। अगर आपको फिर भी कहीं पर डाउट रहता है, कोई स्टेप समझ नहीं आता है, तो आप कमेंट में, बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, टाइम मिलते ही मैं आपको रिप्लाई जरूर करूंगा। Thank you for watching.